Hello students, welcome back to our online class. Today we are going to learn about class 4 English. Now we will discuss the rest question answer of the chapter The Making of a Lion. So let's begin. बच्चों, हम लोग प्रीवियस क्लास में एक्टिविटी टेन ख़त्म किए थे। अभी हम एक्टिविटी इलेवन करेंगे, पास्ट इम्परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस। आज हम पास्ट इम्परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस के बारे में जानेंगे। देखो यहाँ पे वर्ब्स वाज और वेयर प्लस वर्ब वन के साथ अगर आईएनजी होगा तो उसे जब पैसिव में चेंज करेंगे कैसे होगा, वाज और were plus being plus verb का थर्ड फॉर्म। तो यहाँ पे देखो यूजफुल टिप्स दिया गया है। पहले क्या करना है, ऑब्जेक्ट इन सब्जेक्ट फॉर्म, पहले ऑब्जेक्ट का सब्जेक्ट फॉर्म लिखेंगे, वाज और वेयर प्लस बीइंग, उसके बाद वाज वेयर में से कोई लगाएँगे प्लस उसके साथ बीइंग लगाएँगे और उसके बाद वर्ब थ्री वर्ब का थर्ड फॉर्म लिखेंगे और उसके बाद बाय और लास्ट में क्या करेंगे, subject in object form, subject का ऑब्जेक्ट फॉर्म लिखेंगे। ठीक है, तो चलो शुरू करते हैं। Change the following sentences into passive. ये नीचे दिए गए वाक्यों को पैसिव वॉइस में चेंज करना है हमें। तो चलो शुरू करते हैं। फर्स्ट आई नंबर दिया गया है, I was writing a letter. ठीक है, I was writing a letter. तो इस सेंटेंस को हमें पैसिव वॉइस में चेंज करना है। तो कैसे करेंगे, क्या लिखेंगे, पहले हमें क्या लिखना है, ए लेटर को लिखेंगे, ए लेटर। फिर उसके बाद क्या करेंगे, पहले ऑब्जेक्ट इन सब्जेक्ट फॉर्म, तो इसे पहले लिख दिया हमने। फिर उसके बाद वाज वेयर में से लगाएँगे तो वाज, क्योंकि यहाँ पे सिंगुलर नंबर है, प्लूरल नंबर होता तो वो वेयर लगाते, यहाँ पे सिंगुलर है इसीलिए वाज लगाए। लेटर वाज बीइंग, फिर उसके बाद बीइंग लगाएँगे, बीइंग, फिर वर्ब का थर्ड फॉर्म, यहाँ पे वर्ब है राइट, राइट का थर्ड फॉर्म है रिटन, बीइंग रिटन। फिर उसके बाद by, by subject in object form, तो इसका ऑब्जेक्ट फॉर्म लिखेंगे बाय, आई का ऑब्जेक्ट फॉर्म है मी, बाय मी। ठीक है, और लास्ट में full stop, a letter was being written by me. तो ये हो गया हमारा पैसिव। और देखो he was working out the sums, तो इसे पहले क्या लिखेंगे, the sums द सम्स, फिर यहाँ पे सम्स है इसीलिए वेयर, क्योंकि ये प्लूरल नंबर है। द सम्स वेयर बीइंग, फिर यहाँ पे वर्क है, वर्ब हमारा वर्क है, वर्क से क्या होगा? वर्कड, इसका थर्ड फॉर्म है वर्कड, बीइंग वर्कड, फिर आउट लिखेंगे बाय हिम, ही से हिम, ठीक है, him, H I am, him. The sums were being worked out by him. यहाँ पे थ्री आई देखो, the principal was calling me, तो इसे क्या लिखेंगे? आई, मी का यहाँ पे क्या करना है? सब्जेक्ट फॉर्म लिखेंगे, I, I was, I was
being called, I was being called by the principal.
ठीक है, I was being called by the principal.
I V, the players were playing cricket,
तो इसे क्या करेंगे? लिखेंगे
क्रिकेट, क्रिकेट,
फिर
was being, was being, फिर यहाँ पे प्ले, प्ले से क्या होगा? Played, being played by the, by the players.
ठीक है, तो ऐसे ही हमें करना है। देखो PM Modi was delivering a speech, तो क्या लिखेंगे? A speech was, a speech was delivered, ठीक है, डिलीवर्ड का स्पेलिंग बता देती हूँ, D E L I V E R E D. A speech was delivered by PM Modi, ठीक है, a speech was delivered by PM Modi. और वैसे देखो the teacher was teaching me, तो यहाँ पे मी का सब्जेक्ट फॉर्म में आई, तो आई लिखेंगे, आई वाज बीइंग, फिर क्या होगा? टीच से, टीच का थर्ड फॉर्म क्या है?
टॉट, ठीक है, टीच का थर्ड फॉर्म है टॉट। टॉट का स्पेलिंग लिख लो, T A U G H T, taught. तो लिखेंगे I was being taught by the teacher. B two I, my mother was cooking rice. तो लिखेंगे rice was being cooked by my mother. Rice was being cooked. Cooked का spelling C double O K E D, cooked. Rice was being cooked by my mother. The gardener was watering the plants. तो यहाँ पे लिखेंगे द प्लांट्स वेयर, क्योंकि यहाँ पे प्लांट्स है मतलब ये प्लूरल नंबर है, इसीलिए वेयर लगाते हैं। द प्लांट्स वेयर बीइंग, फिर क्या होगा यहाँ पे वाटर्ड, ठीक है, वाटर्ड का spelling W A T E R E D. The plants were being watered by the gardener. He was singing a song, तो लिखेंगे a song was being sing, sing, sing का थर्ड फॉर्म क्या है sung, S U N G. A song was being sung by him. The child was watching TV, तो लिखेंगे TV was being watched, W A T C H E D, watched. TV was being watched by the child. ठीक है, तो ऐसे ही हमें एक्टिव वॉइस को पैसिव वॉइस में चेंज करना है। तो तुम लोग अपने अपने नोट पे इसे करना। Thank you.